Top five best Samsung smartphones under thirty thousand rupees. तो जो सैमसंग स्मार्टफोन कंपनी है ना, वो दुनिया का वन ऑफ द बिगेस्ट और ओल्डेस्ट स्मार्टफोन ब्रांड है, जो कि अपने बेस्ट कैमरे क्वालिटी, डिस्प्ले क्वालिटी और बेस्ट यूजर एक्सपीरियंस के लिए मेनली जानी जाती है। तो अगर आप भी एक non Chinese best Samsung smartphone ढूंढ रहे हो और आप कंफ्यूज हो कि अभी के टाइम पे आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइस रेंज में कौन से स्मार्टफोन के साथ जाना चाहिए, तो आज की इस वीडियो में मैंने आपके बजट के अकॉर्डिंग पच्चीस से तीस हजार रुपीज की बजट प्राइस रेंज में आने वाले बेस्ट सैमसंग स्मार्टफोन के बारे में discuss करा है, जहां पर आपको ये सारे स्पेसिफिकेशन काफी कमाल के देखने को मिल जाएंगे। सो प्रॉपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए, ताकि आपको फ्यूचर के भी अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के फर्स्ट नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है सैमसंग की तरफ से आने वाला Samsung Galaxy S twenty one F E five G smartphone, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में स्नैपड्रैगन वर्जन के साथ रिलॉन्च करा गया था। और ये स्मार्टफोन इस बजट प्राइस रेंज का सबसे बढ़िया कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन है, जहां से आप फोर के क्वालिटी में अपने वीडियोस को मैक्सिमम सिक्सटी एफ पी एस तक रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके अलावा भी बाकी सारे स्पेसिफिकेशंस भी बजट रेंज के अकॉर्डिंग आपको काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि two point eight four gigahertz पे क्लॉक्ड एक पावरफुल ऑक्टाकोर फाइव जी प्रोसेसर है, जहाँ पर आपको एट जी बी तक की RAM support and two hundred fifty six G B की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। एंड वहीं आपको बैटरी के तौर पर भी फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की काफी बड़ी बैटरी के साथ ट्वेंटी फाइव वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ आपको कुछ प्रीमियम स्पेसिफिकेशंस भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आपको इसमें वायरलेस चार्जिंग देखने को मिल जाती है, I P sixty eight की रेटिंग देखने को मिल जाती है। सो ये कुछ प्रीमियम स्पेसिफिकेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एंड इसके अलावा आपको यहाँ पर टॉप नॉच लेवल वाली एक काफी बढ़िया डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि है सिक्स पॉइंट फोर इंचेस की एक dynamic AMOLED two X screen, जो कि ten eighty into twenty three hundred forty pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred eleven P P I pixel density पे वर्क करती है। इसके अलावा आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन मिल जाती है एंड वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। सो डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पर काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है। तो जब भी आप इस स्मार्टफोन में कोई कंटेंट कंज्यूम करोगे तब आपका एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया रहेगा। एंड वही अगर बात करें फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको twelve megapixel plus twelve megapixel plus eight megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से फोर के क्वालिटी में अपनी वीडियोस को सिक्सटी एफ पी एस पर अल्ट्रा एच डी में ईजिली रिकॉर्ड कर पाओगे। एंड इसके अलावा भी आपको थर्टी टू मेगापिक्सल का सामने की तरफ भी एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है सैमसंग की तरफ से आने वाला Samsung Galaxy A thirty four five G smartphone. और ये स्मार्टफोन भी आपको बाईस तेईस हजार रुपीज की प्राइस में ईजिली देखने को मिल जाएगा। तो जिनका भी थर्टी थाउजेंड रुपीज से बजट कम है और वो एक बढ़िया सैमसंग का स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं, तो वो लोग इस स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। और इस स्मार्टफोन की खास बात यह है कि यहाँ पर आपको मीडियाटेक का प्रोसेसर देखने को मिलता है, एक्सिनोस का प्रोसेसर आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलता। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मेनली मीडियाटेक डायमेंसिटी टेन एट्टी का एक फाइव जी चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर 5G processor है एंड यहाँ पर आपको सिक्स जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको यहाँ पर बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 25 वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.6 इंचेस की एक सुपर एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty three hundred forty pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी एच तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो बजट रेंज के अकॉर्डिंग आपको डिस्प्ले भी काफी तगड़ी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के at the end photography features के बारे में तो यहाँ पर आपको forty eight plus eight plus five megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से भी फोर के क्वालिटी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर इजिली अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ भी थर्टीन मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो बजट रेंज के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस काफी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। बट अगर आप एक गेमिंग यूजर हैं तो मैं आपको ये स्मार्टफोन पर्सनली रिकमेंड नहीं करूंगा एंड मैं सजेस्ट करूंगा कि आप आईक्यू या फिर पोको के स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं अगर आपको इस बजट में एक बढ़िया सा गेमिंग स्मार्टफोन परचेज करना है तो। इसके बाद अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन की तरफ और थर्ड नंबर पे हमने रखा है सैमसंग की ही तरफ से आने वाला Samsung Galaxy F fifty four five G smartphone, जो कि आपको ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज के अराउंड देखने को मिल जाता है। और ये जो स्मार्टफोन है, इस स्मार्टफोन की खास बात यह है कि यहाँ पर आपको हंड्रेड एट मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले के तौर पर आपको सुपर एमोलेड प्लस स्क्रीन देखने को मिल जाती है। सो अगर डिटेल से बात कर लें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए सैमसंग एक्सिनोस 1380 का एक 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे clocked powerful octa core 5G processor देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ two hundred fifty six GB की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाएगी। एंड इसके अलावा वहीं पर आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी के साथ 25 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। एंड इसके साथ साथ अगर वहीं पे बात कर लें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो यहाँ पर आपको display quality top notch level वाली देखने को मिल जाती है, because आपको यहाँ पे इस बजट में 6.7 इंचेस की सुपर एमोलेड प्लस स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred zero eight pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety four P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। एंड इसके अलावा एट the end वहीं भी अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर आपको हंड्रेड एट मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर प्लस एट मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा और प्लस टू मेगापिक्सल का एक थर्ड आपको यहाँ पे कैमरा देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ भी थर्टी टू मेगापिक्सल का एक काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल कैमरे के साथ साथ आपको स्पेसिफिकेशंस इस स्मार्टफोन में भी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाती है। तो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको सैमसंग की तरफ से ही आने वाला कोई एक बढ़िया सा स्मार्टफोन चाहिए तो। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ एंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में।
जो कि हमने रखा है सैमसंग की तरफ से आने वाला Samsung Galaxy A twenty five five G smartphone. और ये स्मार्टफोन आपको छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपीज़ की बजट प्राइसिंग में देखने को मिल जाएगा। और सैमसंग की जो ए सीरीज है वो काफ़ी सक्सेसफुल सीरीज है और काफ़ी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन्स इस सीरीज के अंदर देखने को मिल जाते हैं। और ये एक लेटेस्ट स्मार्टफोन है जो कि अभी सैमसंग ने रिसेंटली ही लॉन्च करा है। तो ये out of the box Android 14 पर वर्क करता है। अगर बात करें डिटेल से इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो यहाँ पर आपको सैमसंग एक्सिनोस 1280 का 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो यहाँ पर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 25 वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड वहीं आपको डिस्प्ले के तौर पर भी 6.5 इंचेस की सुपर एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty three hundred forty pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety six P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिल जाएगी, वन ट्वेंटी एच तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। सो काफी हैंडी फोन रहेगा आपके लिए। अगर आपको छोटा फोन पसंद है तो आप इस स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। इसके बाद अगर बात करें एट the end इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर के साथ ट्रिपल एयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको 8 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी कैमरा और प्लस 2 मेगापिक्सल का एक थर्ड आपको यहाँ पे कैमरा देखने को मिल जाएगा विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम 4 की क्वालिटी में 30 एफ पी एस पर इजिली अल्ट्रा एच डी में अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड भी कर पाओगे। इसके साथ साथ आपको 13 मेगापिक्सल का सामने की तरफ भी एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। So these are top 4 best Samsung smartphone जो कि आपको इस बजट प्राइसिंग में देखने को मिल जाते हैं। तो आप इनमें से किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।